तो मैं थोड़ी सी चीज़े आपको clear कर दूँ कि GST के अंदर पहले tax का क्या situation है हम बिल्कुल core level से समझेंगे कि यह starting कहां से हुआ क्यों हुआ इससे पहले क्या-क्या tax हुआ करता था उसके बाद GST का accounting treatment क्या है आज हम देखेंगे यानि main मुद्दे की बात है कि आज GST का basically accounting treatment समझना ज़रूरी है उसके बाद फिर हम आगे continue करेंगे यानि अभी थोड़ा आपको ध्यान से समझना होगा वैसे हर किसी को पता है कि GST एक परकार का tax है लेकिन हम उसको और थोड़ा सा detail में exam point of view से लेके चलेंगे आगे ठीक है तो सर हमारे इंडिया में हम GST को बाद में देखें topic GST इसलिए मैंने पहले GST लिख दिया अगर हम बात करें तो पहले tax का क्या रहता है अगर हिंदुस्तान के अंदर हम टेक्स की बात करें तो इंडिया की बात कर रहा हूँ मैं टेक्स को दो पार्ट में बाट दिया गया है सर एक बाटा गया है direct tax और एक है indirect tax direct tax और indirect tax बड़ी सीधी सी बात है example से समझते जाईएगा direct tax क्या होता है हमारा और indirect tax क्या होता है बड़ी simple simple से example लेते जाऊँगा समझते जाना suppose करिए Mr. X जिसकी income जिसकी income 10 लाक रुपए है Mr. X जिसकी income कितनी है सर 10 लाक रुपए अब Mr. X को government के पास Mr. X को government के पास जाना होगा government की बात करें हम तो यहाँ पे government का मतलब है जो tax collect करते हैं यानि tax department अगर Mr. X ने tax government को सीधा सीधा अगर नहीं दिया तो यहाँ पे possibility है कि government X को punishment कर सकता है यानि यहाँ पैसा कमाया X ने तो tax भी देनी की जिम्मेदारी बनती है किसकी? यानि यहाँ पे X और government का सीधा सीधा direct relation बन रहा है तो इसको इसलिए बोला गया direct tax सर इसका example है हमारा income tax इसका example है हमारा income tax जो की semester third के अंदर है income tax का हमारा subject यह पूरा एक subject है income tax तो इसका नाम है sir income tax अब बड़ी basic सी बात है एक हुआ करता था हमारा wealth tax wealth tax उठको हटा दिया गया हाला कि अग तो direct tax क्या है? जिसके उपर tax लगेगा जो पैसा कमाएगा उसी को tax देना है तो direct tax हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग जितने भी person है उन्होंने सरकार को अभी तक tax नहीं भरा है तो मैं बोलूगा कि आप direct tax नहीं जमा करवाते सरकार को तो अब दूसरे aspect पर चलते है sir indirect tax indirect tax का example देखते हैं माल लेते हैं कि Mr. X है और Mr. X और इसका सीधा relation जो है एक दुकानदार से है एक दुकानदार से है Mr. X ने कोई समान परचेश किया सर किस समान परचेश किया दुकानदार से माल लेते हैं इसने एक कुछ X goods करीदा या माल लेते हैं इसने cloth खरीदा इसने क्या खरीदा cloth खरीदा इसने क्लॉथ खरीदा क्लॉथ खरीदा क्लॉथ की कीमत कितनी थी सर 100 रुपए के इसके उपर दुकानदार ने बोला सर आपको न टेक्स भी देना पड़ेगा और 10 रुपए का टेक्स है दुकानदार ने 110 रुपए वसूल लिये किस से कस्टमर से अब जो दुकानदार के पॉकेट में हैं दो तरीके का पैसे आया एक 100 रुपए और एक 10 रुपए दुकानदार के पॉकेट में 110 रुपए लेकिन दुकानदार जो 100 रुपए अपने पास रखेगा और ये 10 रुपए जो की दे देगा जाके government को कौन से government को मिलेगा किसको मिलेगा हम भी बाद में बात करेंगे यानि ये जो 10 रुप दुकानदर के पास आया है ये 10 रुपए उठा के दे देगा government को Ultimately अब जो tax payment किया है यहाँ पे भी x ने payment किया था और यहां पे भी किस ने payment किया है सर एक्स ने ही payment किया है फरक यह है कि एक mediocre आ गया बीच में एक्स पहले इसको देता है पैसे tax और फिर ये इसकी responsibility है कि government को ऐसा क्यूं है ऐसा इसलिए है क्योंकि हर किसी वेक्ति से आप सब स्कूल में पढ़ रहे हो तो क्या आप से government tax वसूल सकता है और अगर आप से वसूलता भी है तो आप नहीं दोगे बड़ी सीधी सी बात है तो government ने क्या करा जिस चीज को आप consume करोगे, uses करोगे उसी के उपर tax लगा दिया so that जब आप वो समान खरीदोगे तो already उसके अंदर include होता है tax जिसको बोलते है inclusive tax तो ये concept आता है हमारा सर किसका? indirect tax का अब indirect और direct tax, सर indirect tax कितने होते हैं? indirect tax की अगर हम बात करें कितने होंगे indirect tax? तो indirect tax की list लंबी है जैसे होता है हमारा sales tax sales tax के बाद होता है value added tax that is wet इसके बाद होता है सर service tax मैं कुछ एक example ले रहा हूँ, इसके बाद होता है entertainment tax इसके बाद होता है सर हमारा sales tax होगे central tax या excise duty कुछ इतने तरीके के taxes हैं जो example है हाला कि 30 से बड़ी लंबी list है ये ये tax है और ऐसे करते करते कम से कम ये tax की list कम से कम 45 है 35 लिस्ट है अब अगर मैं आपके school की बात करूँ, बड़ी छोटी से example है, school की बात करूँ है, IP University है, IGNU है और State University भी है तो जो अगर मैं बात करूँ DU की तो DU सरिफ अपने बच्चे का ख्याल रख सकता है अपना सारा हिसाब किताब रख सकता है क्या Delhi University आपका IGNU के student का detail रख सकता है अपने पास, नहीं रख सकता है, यानि वो दोनों separate है सेम यहाँ पे यह सब आपस में separate है, यह सभी आपस में separate है, यानि इसको एक अलग तरीके से organize करने के लिए वैट को एक अलग organization की जुरत पढ़ रही थी, इसको एक अलग organize करने के लिए, इसको एक अलग organize करने के लिए, एक सको एक अलग organize यानि इन सभी को organize करने के लिए अलग-अलग department की जुरत थी जब ऐसी दिक्कत आई तो government को इसको संभालना थोड़ा सा मुस्किल लग रहा था कि भी हम expense अपना बढ़ा रहे हैं क्योंकि अब sales tax के अंदर जितने worker होंगे फिर वो sales tax का detail देखेंगे दूसरा जो दुकानदार है अगर मैं दुकानदार की बात करूँ तो दुकानदार को भी बहुत सारे लोगों की बातों को मानना पड़ रहे हैं अगर एक दुकानदार है जो मान लेते हैं कि वो service provide कर रहा है किसी चीज की service provide in the sense या मैं इस दुकानदार को मान लेता हूँ कि यह railway की tickets देता है जो IR city से आपने देखा होगा आसपास ना बनाने वाले agent होते हैं तो यह service भी दे रहा है साथ के साथ इस दुकानदार ने उस ticket बनाने के साथ साथ और भी क्या करता है goods भी बेचता ही है यानि सामान को बेचता है तो अब इस दुकानदार को क्या करना है जो service दे रहा है उस service पे इसको service tax की सारे compliance फॉलो करने है और goods जो बेच रहा है उसके उपर sales tax या wet का सारा compliance फॉलो करना है यानि एक दुकानदार अगर ये सारेट काम करेगा तो उसके पूरे के पूरे tax के हिसाब से अपना अलग-अलग file maintain करना है तो एक दुकानदार के लिए भी complicity है बड़ी मुश्किल की बात है तो इसलिए government ने क्या करा गवर्मेंट ने करा कि भीया देखो income tax तो अलग है और इसके अंदर भी जो income tax है न ये सारा का सारा पैसा जाता है center के पास center के पास center government के पास center government आप simple से शब्दों में समझ सकते हो जो की परधान मंत्री अभी है तो उन government के गवर्मेंट कर इसमें कोई भी changes करनी हुई ना इसके अंदर बदलाब कोई भी जैसे income tax आपका 20% हो गया 30% हो गया तो इसको central government ही बदलाब कर सकते हैं और कोई दूसरा राज्य का नहीं कर सकता सारा पैसा इनके पास जाते हैं और जो ये वाली list है ना indirect tax इसमें कि मिला जुला रहता है सर मिला जुला क्या रहता है जैसे कि इसके अंदर रहता है आपका center का भी हिस्सा कुछ और कुछ हिस्सा state का भी कुछ हिस्सा center का भी होता है कुछ हिस्सा state का भी होता है आपका center government को जो भी चाहिए वो अपने according ले लेता है जो इन tax से पैसा वसूली करता है उसी से state अपना क्या करता है राज्ये को चलाता है यानि जैसे अगर UP की बात करें तो UP चलाने के लिए वहां के सड़के बनाने जो भी करना है government tax तो लेगी उस tax के बदले वो वहां पे facility देगा लेकिन कुछ center government भी वहां पे facility प्रवाइड करतेती है तो मिला जुला के मैं बात करूँ के हिंदुस्तान को अगर मैं चलाने की बात करूँ तो country को चलाने की बात करें तो दो लोग मिलके चलाते हैं एक जिसे बोला गया center government एक जिसे बोला गया state government state government क्या करती है अपने छोटे छोटे राज्ये को चलाती है हर state का अपना अलग मुख्य मंतरी होता है एक तरीके से कह सकते हैं कि हर राज्ये का अपना अलग राजा है जैसे पहले राजा हुआ करता था आप कौन है मुख्यमंदरी अब सेंटर गवर्णमेंट क्या करती है कि इसको भी निगरानी रखती है यानि जैसे आपके less के अंदर teacher है हर teacher अपने classroom को अपने हिसाफ से manage करता उनको देखने के लिए भी एक कौन है प्रिंसिपल चो उनको देख रहा है तो finally जो वरडिक होता है वो तो प्रिंसिपल कहीं चलता है लेकिन बहुत सारी चीजे प्रिंसिपल ये थोड़ी बोल सकता है कि इस बच्चे को काम मत देना यानि कुछ पावर आपके क्लास टीचर्स के पास भी है कुछ पावर प्रिंसिपल के पास भी है सेम ऐसे स्टेट गवर्मेंट के पास पावर है कि किस चीजों पर टेक्स लगाया जाए जो उसके अंडर है और किस चीजों पर ना लगाया जाए और सेंटर गवर्मेंट उसके देख रेक करता है तो ये text बहुत complicated हो रहा था इसमें से मैं बताओ ना क्या क्या center के पास जाता और क्या क्या state के पास जाता है तो कुछ ऐसा कहानी है ये जाता है state के पास ये जाता है आपका center के पास ये जाता है center के पास ये state के पास इसी तरीके से sales tax भी पहले हुआ करता था जो कि state के पास इन सभी को मिला जुला के इन्होंने करा क्या एक काम करते हैं इसको हम convert कर देते हैं एक ही नाम में GST में यानि क्योंकि यहां पे समान के उपर भी tax लग रहा है और service के उपर भी tax लग रहा है तो बोला गया कि हम इसको कर देते हैं एक ही single tax goods and services tax का नाम दे दिया गया इसको single tax में convert कर दिया गया that is goods और services tax GST लेकिन मुद्दा आया कि सर यहां पे अलग-अलग tax का नाम है तो कुछ tax तो state government पकट रही थी अपने पास और जो कुछ tax है वो center ले रही थी तो मुद्दे की बात आई जब GST आया तो GST के अंदर center कहती है जब recommendation आया तो अब एक ही tax हो गया यह center ने बोला मान लेते हैं center क्या कहता है कि यह सारा का सारा हमारा होगा center government ने बोला यह सारा हमारा होगा और जिस राज्य को ज़रत पड़ेगी वो हम अपने हिसाब से time to time पे देंगे इस तरीके से जो state के राजा थे उनके power चली गई जाने लगी हमारे देश के अंदर कभी भी कोई भी कानून बनता है तो कानून बनाने के लिए हमारे देश के अंदर एक लोकसभा होता है और एक राज्यसभा होता है पहले लोकसभा फिर राज्यसभा दोनों के अंदर अगर सहमती बन जाती है सहमती बनने के बाद जब राश्टपती उसके उपर सिगनेचर कर देता है तो वो कानून बन जाता है और राश्टपती सिगनेचर तब तक नहीं करेगा जब तक दोनों सभाओं के यानि पार्लियमेंट और लेजिस्टेटिव एसेमली लोकसभा और राज्यसभा दोनों से सहमती बन के जब तक नहीं जाएगा मान लेते हैं 51% की वोटिंग से तब तक परसिडेंट यानि राश्टपती भी सिगनेचर नहीं करेगा तो जी एस्टी की हम बात करें तो जी एस्टी क्या लगता है अगर हम बात करें जी एस्टी आना था और इसका पैसा कौन रखेगा सेंटर इसका पैसा कौन रखेगा तो लोक सभा के अंदर तो चलो मोदी की गवर्मेंट का था हाथ तो लोक सभा के अंदर तो ये 51% मेजूरिटी से वोटिंग करवा लेंगे जैसे आप सभी हो आप में से मैंने बोला कि 51 कितने लोग चाहते हैं GST आएं तो अगर मेरे ही MP हैं सारे तो वो तो हां कर देंगे लेकिन राज्य सभा के अंदर पास कराना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि हर राज्य का मुख्य मंदरी अलग अलग पार्टी से होता है तो वहां पर मुश्किल है तो क्या आपको लगता है कि राज्य सभा के अंदर बोलेंगे ठीक है आप एक काम क इतना भी टेक्स हमें मिला करता था अब आप ही रख लो इसको क्या वो सहमती बनाएंगे सबसे बड़ी समस्या यहां रहे थी कोई भी देश ना दो तरीके से चलाए जाता है एक होता है देश के अंदर जैसे कि छोटे-छोटे राज्ये बना दिये गए और एक होता है देश क के अंदर कोई राज्ये नाम का यानि मुख्य मंतरी नाम का कोई चीची नहीं होता है जैसे हम बात करें यूके यूके के अंदर आपका कोई ऐसा नहीं है स्टेट होगा सिर्फ एक ही होता है प्राइम मिनिस्टर पूरे भारत पूरे यूके को चला रहा होता है सेम फ्रांस वहाँ पे एक ही होता है, सब को चला रहा होता है लेकिन ऐसे बहुत सारे देश हैं जैसे अमेरिका ले लो, वहाँ पे भी राज्ये हैं हमारे भारत के जैसे ही, वहाँ पे राज्ये भी है और एक सेंटर भी है तो GST अगर लाए, तो इंडिया के अंदर जितने भी स्टेट है, उनको क्या लगेगा, कि अगर हमने GST पे सहमती बना दिया एक पारलेमेंट में से तो पास हो के आ गया और अगर हमने GST पे सहमती बना दिया, तो ये बिल चला जाएगा राष्ट्पती पे और राजपती ने सिगनेचर एक बार कर दिया उसके बाद तो हम भी कुछ नहीं कर सकते यानि इसका पैसा किसके पास जाएगा सीधा और फिर हमें जरूरत के हिसाब से उनसे पैसे लेने पड़ेंगे और वो फिर हो सकता है दे भी और हो सकता है ना भी दे वहाँ पे यह situation था तो राज्य सभा में हमेशा लोग सभा में पास हो जाता राज्य सभा में क्या हो जाता यह decline कर देते हैं बोलता है नहीं भी हम नहीं एगरी है तो अगर लोग सभा में पास हो गया और राज्य सभा में मना कर दिया गया तो क्या हमारा GST बन सकता है? नहीं बन सकता तो यानि इसके लिए सबसे बड़ी चुनोती और सबसे बड़ी जो समस्या आई कि हमें दोनों जगे से बिल पास कराना है और दोनों जगे से बिल पास कराने के लिए लोग सभा में भी जो government है राज्य सभा में भी वही government हो यानि अगर बीजेपी की government की बात करूँ तो लोग सभा में तो पास करा सकती है लेकिन बहुत सारे state में बीजेपी की government नहीं है तो बीजेपी को एक ही काम करना था कि उसको जादा से जादा state में भी अपने मुख्य मंतरी बनाने थे और अपने जिसे MLA बोलते हैं वो बनाने थे ताकि मेरा दब दबार राज्य सभा में भी रहे जो मैं बोलू राज्य सभार वालों ने भी yes कर दिया और लोग सभा से yes होई रहें वो वो बिल फटा-फट से पास हो जाए सिर्फ इसी का one of the एक example है के हमारा 370 हट पाया जो भी था और उसी का एक example है के हमारा GST आ पाया क्योंकि GST लाने की बात आज से नहीं चल रही थी सन 2000 में अटल बिहारी बाचपाई भारत के परधान मंतरी थे तो उन्होंने बोला था के GST आना चाहिए इंडिया के अंदर लेकिन उस तेम पे सबसे बड़ी दिक्कत थी के सेंटर की government भी थी वो एक गटबंधन में था गटबंधन मतलब क्या होता है के दो अलग-अलग party मिलके बनाते हैं उस तेम वो नहीं लेके आ पाई क्योंकि वहाँ पे ना तो लोकसभा में रह पाएं ना राज्यसभा में जब 2004 का election आया तो उस तेम बीजेपी हार चुकी थी 1999 में चुनाओ जीता उन्होंने और 2004 में बीजेपी चुनाओ हार चुकी थी 2004 के बाद फिर government किसका आ गया हमारा Congress का Congress का government आने के बाद फिर 2008 के अंदर 2008 के अंदर भी पहले देखो पार्टी क्या करती है कि जो चीजे अच्छी चीजे होती है चाहे बुरी चीजे होती है opposition का काम होता है कि इसको बेकार बताना सिर्फ बेकार बताना तो Congress ने 2004 के अंदर oppose किया कि यह GST नहीं आना चाहिए इससे वेपारी सारे क्या होंगे बरबाद हो जाएंगे इससे उनका यह कहना था लेकिन जब 2008 में government आई 2004 में तो 2008 के अंदर ही पीची तामरम जो कि इनके finance minister है इन्होंने पहला bill लेके आए कि GST आना चाहिए यानि पहले Congress ने मना कर दिया और फिर बाद में Congress ने बोला GST आना चाहिए तो यानि फिर GST हमारा नहीं आ पाया 2014 तक फिर UPA का government था यानि दो बार Congress की government बनी 2004 से लेके 2014 तक फिर 2014 के अंदर हमारी सरकार BJP की वापस आ गए 2014 में 2014 में government आई तो फिर government ने फिर बोला BJP ने की GST आना चाहिए और GST आने से बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो सकता है लेकिन 2014 में ये इतनी powerful नहीं थी उस time पे सिर्फ मतलब के center में तो थी लेकिन state में अभी भी UP के अंदर कोई और था योगी नहीं था जो सबसे बड़ा अगर देखा जाए राजजे सबा के सबसे ज़्यादा member होते हैं वो UP से आता है क्योंकि बहुत बड़ा एक तरीके से वहाँ पे state है वो और भी बहुत सारे राजजे में बीजेपी नहीं थी तो 2014 में नहीं लेके आ पाई धीरे धीरे बीजेपी UP को भी जीतती है फिर धीरे राजस्थान को जीतती है MP में पहले से था तो बहुत सारे जब राजजे को जीत ले देती है तो उस situation में बीजेपी की बहुत सारे क्या सबसे बड़ी समस्या थी कोई भी कानुन पूरे भारत के अंदर एप्लाई हो जाता था लेकिन एक करता था था हमेशा समुद्धा क्योंकि उनके मुख्य मंत्री से पूछना पड़ता था सेंटर को राष्टपती को भी पूछना पड़ता था कि हम आपके स्टेट में यह कानून लगाए या ना लगाए कुछ ऐसे शर्तों के साथ कश्मीर हमारे साथ मिला था आजादी के बाद जो कि वहां के राजा थे हरी सिंग उन्होंने कुछ ऐसे शर्तों के साथ इंडिया के साथ आना पसंद किया था कि कभी भी कोई भी कानून बनेगा तो हमारे स्टेट के उपर यानि जमू इंड कश्मीर पर अप्लाई नहीं करेंगे तब ही हम आपके साथ मिलेंगे तो ऐसे कि क्यों मना किया जा रहा था सबसे पहले में ये थीम समझिएगा और बाद में धीरे-धीरे एक्सेप्टेबल क्यों हुआ यह भी समझिएगा तो जीस्टी के अगर मैं बैग्राउंट की बात करूं तो जीस्टी सबसे पहले ऐसा नहीं कि अभी फॉस्ट टाइम पे देख है ही नहीं, वहाँ पर कोई ऐसा नहीं है, तो वहाँ पर 1954 में सबसे पहले GST आया, और उसके साथ साथ धीरे-धीरे हमारे 160 countries के अंदर अभी GST है, GST basically कोई ऐसा tax mechanism नहीं है, GST क्या है, सभी tax को एक club कर दिया गए और एक single सा एक department है कि अगर आपका services या goods से कोई भी related query होता है, तो इस खड़की पर जाईए, यहीं समाधान मिलेगा और कहीं जाने की जरुरत नहीं है, जैसे कि आपका मान लेते हैं कि एक AIMS hospital बना दिया गया, कोई भी बिमारी है, वहाँ जाईए, पहले क्या होता था, कि भाई यह यह बिमारी है तो यहाँ जाना है, यह बिमारी है त अभी तक नहीं आया है, अमेरिका के अंदर, पर अमेरिका के अंदर GST क्यों नहीं आया, क्योंकि वहाँ पे कहानी वही है, राज्य सभा और लोग सभा, और जितना पावर हमारे राज्य सभा में दिया जाता है, मुख्यमंत्री को, उससे कहीं ज्यादा पावर वहाँ पे प्लेक्स दिया जाता है किसको से लोगा अंदर वरा के मुखे मंत्री को वहाँ पे जो कोर्स करते हैं अकंटंट तो हर स्टेट का अलग- अलग चाटेड़ accountant भी होता है जैसे आप दिल्ली के इंडिया के अंदर सीए बनते हो तो आप पंजाब में सीए का जॉब करो या फिर आप दिल्ली में करो या फिर बिहार में करो यूपी फरक नहीं पड़ता हो वहाँ पे हर स्टेट का एक अपना CPA माना जाता है जिसे हम certified public accountant बोलते हैं तो वह स्टाइम जीएस्टी 2000 के अंदर एक draft बिल पेस किया गया ऐसा तो होना चाहिए क्योंकि इंडिया को जूरत है अगर बात करते हैं जीएस्टी की तो 2000 में सबसे पहले PM अटल बिहारी वाजपाई ने committee to draft GST model बोला के जीएस्टी इंडिया के अंदर आना चाहिए फिर 2004 के अं इंदर अटल बिहारी नहीं रहे थे क्यों मतलब के परधान मंतरी नहीं रहे तो वहां से तो हटी गए तो जो कमेटी बनाया तो कमेटी यह गवर्मेंट अधिकारी की में बात करूं मान लेते हैं आप आई एस ऑफिसर बनते हो तो आपको किसकी बात माननी होगी जो नेता क कि केलकर टास्क फोर्स के नाम से वह कमेटी बनाया गया था जीस्टी मस्ट बी इंप्लीमेंट उन्हों ने बोला कि भीया जीस्टी को इंप्लीमेंट करिए और उससे ठीक रहेगा उसके बाद फिर 2006 मैंने पहले 2008 बताया 2006 के अंदर हमारा अनौंस जब 2004 में बताया गया तो पी चितामरम ने बोला कि भीया 2006 साथ में के हम जीस्टी को इंटेड्यूस करने वाले हैं एक अप्रेल 2010 से वहाँ पर डिसाइड बन गया था लेकिन 2010 में भी फिर से जीस्टी नहीं आ पाया 2014 में जैसे ही बीजेपी की गौर्रमेंट बनी उन्होंने क्या करा amendment समिधान को ही amend कर दिया constitution को ही amend कर दिया constitution मतलब हम जी constitution आर्टिकल होता है इसके अंदर तो हम उस आर्टिकल पर नहीं जाते अभी फिलाल आर्टिकल 356 है एक उसमें कहता है कि किसी भी जब समिधान बना था बोला गया कि किसी भी देश को अगर कोई भी कानून बनाना है तो वह जो वहां के लौ है और जो रूल और रेगुलेश गया और लोग सभा में तो पता ही है के 2014 में पास हो ही जाना था वहां तो रुखने वाले कोई सवाल नहीं था क्योंकि लोग सभा के अंदर मोदी की मेजियरिटी थी गवर्मेंट सिंगल अपने पावर पे वो लेके आये थे कितनी सीटे थी 283 सम्थिंग सीटे आई थी उन यह अलग अलग पार्टी के अपने अपनी कलर है अपने अपने जो भी वह मांक लेके चलते हैं उसके अकॉर्डिंग है तो अगर आप ध्यान दोगे तो यहां पर देखा जाए तो छोटी से चीजे हैं MP आपका परधान मंत्री बनेगा तो वह 543 सीटों पे चुनाव लड़ता है इसमें से अगर वह 50% से अब यानि कहानी है 51% अगर उनके MPs हो जाते हैं तो वह जीच जाएगा तो BJP का देखो यह 50% से क्या है अब अब है लगबग यह सारा BJP का सारा है इसलिए वह अभी आज जे सभा होते हैं उसके अंदर 245 है 245 कभी मान लेजिए 50% अब अब कितना होगा तो जो भी हमारा नमबर निकल के आता है जैसे कि हमारा लगबग लगबग 123 के आसपास निकल के आएगा 123 जिसके सीटे आ जाएगी वह क्या होगा अगर यहां पे आपके 123 मेंबर आ जात कि आप ही का person कोई 280 यहां पे है और यहां पे आपका person कितने है 1 123 दोनों जगह अगर आपके परसन बैठे वह हैं तो आप देश के अंदर कोई भी कानून बनाईए बाकि जो भी कुछ भी करता रहे कुछ भी करता रहे बदल नहीं सकता क्योंकि यहां पे भी पास हो जाएग इनहीं में से सभी लोग जो 51% बोलेंगे इस वेक्ति को रास्टपती बनाओ तो राश्टपती बन जाएगा तो बट उवेस है के ये उन्ही को रास्टपती बनाना समझेंगे जो उनकी बात को मानेगा आगे चलके तो रास्टपती भी इनका हो गया जो सिगनेचर करने वाला है और यहां पे भी और यहां पे तो इस तरीके से GST लाए जा सकता है तो 370 जो था ना आर्टिकल 370 वो थोड़ा सा अलग मुद्दा है वो आने का यही परपस था कि इन्हों रास्पती इनका था यहां पे इन्हों पर घ्रत के अंदर वे कुछ एसे राज्य हैं जहांत्र मुख्य मंतीरी नहीं होता है जैसी मेण फॉर एक्जामपल लूँ तो आपका लक्ष दीप या चंड़ी गज है जहांकि मुख्य मंत्री कोई भी नहीं है उसको हम बोलते यूनियन इंको गवर्न-करने कि सारे जिम्मेवारी किसकी होती है? सर, सेंटर की ही जिम्मेवारी होती है. तो हमारे भारत के अंदर भी कुछ ऐसे territory है, जहां पे मुख्य मंतरी नहीं होते हैं, सर. कौन-कौन से ऐसे territory है? अगर मैं बात करूँ आपके सामने, तो ये हमारे कुछ territory जिसको के मैं नाम दूँगा जैसे अंडमान एंड निकोबार, चंडिगर, दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दिव, जमू एंड कश्मीर, पहले यह अलग स्टेट हुआ करता था, लेकिन जब 370 हट गया तो यह नहीं रहा, इसके बाद आपका लक्स दीप समू, यह सारे ऐसे हैं, जहां पर मुख्यमंतरी को हटा दिया, बोला भईया तु यहां मुख्यमंतरी नहीं रहेगा क्योंकि यह सारे ऐसे sensitive area है, मुख्यमंतरी को दिया तो पता चला कि उसने कबजा करवा लिया किसी और देर से, यह सारे ऐसे area हैं, जैसे कि मानलो आपका जमू इन कश्मीर, बॉर्डर है यहां पर, अब भई, यहां पर मुख्यमंतरी को आपने फाइदे के लिए vote देने के चकर में पता चला कि भाई, वहां पर एक राज्य से, दूसरे राज्य से, पैसे वैसे के चकर में कुछ कर लिया, तो यह ऐसे sensitive area है, जहां पर center government ने बोला भाईया, यहां पर तो हम ही करेंगे राज, क्योंकि जितने भी arm force है, वो किसके under होता है, आर्मी, center के, तो बोलता है union territory, इसके बाद बात करते हैं, सर, 2016 के अंदर, क्योंकि 2019 में दूसरा चुनाव आता है, 2016 के अंदर हुआ क्या, 2016 के अंदर amendment आया, बिल के अंदर, was passed, आपका राज्य सभा में भी pass हो गया, और इसको amend कर दिया गया, सर, 2016 में क्यों, 2014 में क्यों नहीं हो पाई, क्योंकि 2016 तक, जो बीजेपी है, बहुत सारा राज्ये जीच चुके थी, वो हर्याना को भी जीच चुके थी, यूपी को भी जीच चुके थी, इनफेक्ट पंजाब में भी उसी की government थी, जमु इंड कश्मीर में भी कहीं न कहीं उसी की दोनों की मिले जुली government थी, तो 2016 तक, बहुत सारे पर जो मैंने यहां पिक्चर दिखाया बहुत सारे राज्यों पर वह कबजा कर चुकी थी 2000 और उस तरीके से इसने क्या करा simply बिल को पास करा दिया लेकिन यहां पर आपको लगेगा सर ऐसे तो कोई भी कुछ भी कर सकते हैं तो यहां पर तो सरकार का कोई एथिक रहा लोगों के पास कि हम कुछ भी गलत कर रहे हैं जैसे कि एक ताइम पर अपने इमर्जेंसी का नाम सुना होगा इंद्रा गांदी के टाइम पर इमर्जेंसी लगा था उस ताइम पर बहुत लोगों के अपने opinion असर कोई बोलत है गलत है कोई बोलता सही वहां पर र्यूट से सारी उसकी आजाली चो में बाहर नहीं जा रहे हैं आप कुछ भी government के बिना पूछे नहीं कर सकते तो उसलिए government ने क्या करा कि हम ऐसा तो नहीं करने वाले कि हमारी बदनामी आज तक हो जैसे कि इंद्रा गांधी के सरिफ उसी के वज़े से बदनामी होती है जो कि government वो हार गई थी उस ताइम पर तो यहां पर भी इन्होंने कोस किया कि सर हमारी कोई बदनामी ना हो उन्होंने बोला कि जी एस्टी का जो केलकर था केलकर कमेटी बनाई गई थी उन्होंने बोला सर जी एस्टी को आप ऐसे ना ले जो आपका जी एस्टी है ना आप एक काम करें सीधी सी बात है आप उनकी मदद तो करेंगे ही करेंगे ऐ तो GST को पास राज्य सभा से कराना है अगर आपको GST से तो बड़ी सीधी सी बात है इस पैसे का आप बटवारा कर दीचिए क्योंकि आपका GST बिल इसलिए पास नहीं हो पा रहा था क्योंकि उनको डर लग रहा था कि ये पैसा किसके हाथ में पहुंच जाएगा सेंटर के बात में तो आप कुछ ऐसा तरीका निकालिए कि GST का क्या हो जाए बटवारा हो जाए जिससे वह क्या हो जाए थोड़ा सा कमफरेबल फील करने लग राज्य सभा में और जितने भी जो अपोज कर रहे हैं वह भी बोले चलो ठीक है इसे आने दो तो 2016 के अंदर इन्होंने फिर से बिल ड्राफ्ट किया और बिल ड्राफ्ट करके यह सारी चीजे ले के आए और 2000 एक GST काउंसिल की मिटिंग बुलाई और GST काउंसिल क्या होता है कि यह मेंबर होते हैं सभी GST के राज्य सभा के तो वह चीजे हमारे रहेगा मार्च 2017 में GST काउंसिल ने रिकमेंडिशन किया उसके बाद उन्होंने बोला कि भाईया GST जो होना चाहिए आब हम बता देते हैं कैसे होना चाहिए आपका GST है बिलकुर ठीक है कोई इसमें दो राए और कोई दिक्कत है ही नहीं आपके GST में आप ऐसा करिए GST का पैसा बाटिए तो भाईया बाटने का नंबर आया तो बोला गया किस-किस में बाटना है तो बोला गया सबसे पहले तो भाईया हम चलाते तो उन्हीं को हम ही है जो ये थे यहाँ पे ना तो कोई मुख्यमंत्री है ना यहाँ पे कोई सेंटर चलाती है तो इसने बोला कि भी इनका भी अधिकार अलग से देना पड़ेगा इसको तो यहाँ पे इन्होंने एक अधिकार लेके आए किनके लिए union territory के लिए मैं राज्य को दिक्कत यह आ रही थी कि जितना हमें पहले मिल रहा था कम से कम उतना ही अब हमें चाहिए अगर माल लेते हैं हम यूपी की बात करते हैं तो जी अस्टी आने से पहले वैसे तो यूपी में बीजेपी की गौवर्णमेंट है वह तो बीजेपी में हाँ हाँ ना माल लेते हैं GST आने से पहले इसका पांच हजार करोड रुपे का अगर मंध्ली टेक्स कलेक्शन होता था तो यह चाहते थे कि जिएस्टी आने के बाद भी जो हमारे हिस्से में आ रहा है वो भी कितने के बराबर होना चाहिए अट लिस्ट पांच हजार करोड तब ही तो हम सहमती बनाएंगे तो इस सिचुएशन में वह बहुत सारे राज्य ऐसे थे जिसके अंदर बोला जाता था कि भीया यह बोलते है कि नहीं यह नहीं होना चाहिए दूसरा बोलते थे अभी भी हमारे साथ आपका गवर्मेंट बना है तो इस तरीके से होगा तो लोगों ने बोला देखो पहले हमें न कई सारे टेक्सिस मिला करते थे टोटल इनके पास 20 टेक्सिस हुआ करते थे लेने के लेकिन 20 टेक्सिस भी ऐसे थे जिसका कोई मतलब नहीं था बिल्कुल ना के बराबर तो जो 20 टेक्सिस इनके पास हुआ करते थे उसके अकॉर्डिंगली इसने क्या करा कि बोला के भीया सेंटर और स्टेट तो इनका अगर मैं देखूं तो सेंटर और स्टेट तो पहले यह पैसा मिलता था कि यह स्टेट को चला जाता था और यह सेंटर को चला जाता था सेंटर को तो कुछ मिला जूला ऐसा था और भी बहुत सारे टेक्सिस थे तो गवर्मेंट ने बोला कि भीया ऐसे नहीं बनेगी बात कुछ चीजों में हम सब सेक्रिफाइज कर रहे हैं कुछ चीजों में आपक और माल बनते टाइम पर ही जो टेक्स लगता था वो किसके पास चला जाता था सेंटर के पास माल बिके या ना बिके बन गया तो आपको टेक्स देना पड़ेगा तो वहां पर सेंटर तो गवर्मेंट ने सेंटर ने बोला हम इसको छोड़ रहे हैं तो आपको भी यह सारे टे इतना भी टेक्स का क्लेक्शन होगा ज़ितना भी गूट्स बनेगा हम भी सेकर अब अबृम्स कर रहे हैं इन दोनों के बीच में डिवाइड और इन दोनके बीच में कितना हो जाएगा सर फिफटी पर संट जैसे कि माल लेते हैं 100 रुपए का टेक्स GST लगा तो 50 रुपए चला जाएगा किस के पास सेंटर के पास और 50 रुपए किस के पास चला जाएगा यानि ये सहमती बना ली गई कि जितना भी टेक्स होगा पूरे इंडिया के अंदर वो 50-50 होगा लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा डारेक्ट टेक्स को गवर्मेंट ने बोला डारेक्स तो सुरू से हमारा था और अब भी हमारा है तो उसका इससे कोई मिक्स करने की कोई अब शकता नहीं है वो डारेक्स को अलग है वो वो तो हमारा पहले भी था और अब भी हमारा ही रहेगा जो income tax था हम सरिफ बात इस पर कर रहे हैं बोला गया यूटी तो सेंटर ने बोला इसको भी एक state की तरीके से हम मानेंगे तो जो भी GST आएगा तो यहां पर इनको भी 50% दिया जाएगा लेकिन अब जो GST आता था दिक यहां पर फाइनली के मान लेते हैं डेली है और डेली के बाद मान लेते हैं यूपी है यूपी और डेली मैंने गलत जगें मैप बना दिया तो मान लेते हैं यूपी और डेली आसपास ही है अब बड़ी सीधी से बात है यूपी और डेली यहां पर GST लाने का न एक main purpose था cascading effect को खतम करना sir cascading effect क्या होता है पहले text के उपर text लग जाया करता था एक ही text पर multiple text लगा करता था text पर चोरी हो जाया करता था हम आगे देखेंगे वो accounting aspect के अंदर होता क्या था UP government ने UP government ने क्या करा sale कर दिया किसको sale करा UP government ने डेली को आप जानेंगे तो डेली के अंदर manufacturing का कोई unit ही ने बहुत कम है सारा सारा का है या तो आपका गुरगाओं चले जाओ और गुरगाओं कहा जाता है sir हर्याना में या फिर आप चले जाओ NOEDA UP जो की UP में आ जाता है कोई भी समान यहां से डेली के अंदर आया तो इसके उपर text लगाने की जिम्मेदारी GST कौन लगाएगा sir इसके अंदर अगर मैं text लगाने की जिम्मेदारी बताओं तो GST जो था वो लगाते थे GST की बात करें तो GST कौन लगा रहे थे यहां पर योगी योगी गवर्मेंट यहां पर क्या लगा रहे थे GST यानि 100 रुपे का समान यह क्या करते थे 10 रुपे महंगा करके बेच रहे थे कितने का 110 का केजरी वाल के पास कुछ भी नहीं आ रहा था क्योंकि मैंने क्या करा नोईडा से समान खरीदा और डेली में आके कंजूम कर लिया बड़ी सीरी से बात है यानि होलसेल में वहां से समान खरीद के लाता था और डेली के अंदर में क्या करता था बेच देता था तो जो डेली था केजरी वाल सरकार उन्होंने का सर हमारे पास तो कुछ आई नहीं था मान लिया के CGST आधाधा हो गया लेकिन आधाधा में एक तो योगी को चला गया और आधा किसको चले गया मोदी को चले गया लेकिन इसके पास तो कुछ भी नहीं आया ऐसे सिच्वेशन में एक कंडीशन बन गई कि डेली गवर्मेंट भी क्या करने लगी कि भीया कोई यूपे से माल नहीं खरीदेगा हम खुद मैनिफेक्चरिंग करेंगे और यहीं बेचेंगे यानि हम किसी और जगह से समान खरीदना ही बंद करना चाह रहे थे तो अगर हर एक स्टेट ये सोच ले कि यूपी के अंदर बनके यूपी में बिक रहा है तो उसमें तो दिक्कत नहीं है तुम्हें और जो डेली के अंदर बनके डेली के अंदर बिक रहा है उसमें भी तुम्हें के जगह से दूसरे जगह बनके जा रहा है तो सारी दिक्कत वहां पे है तो हम इस दिक्कत का समाध के जाएगा तो उसके ऊपर जो टेक्स कलेक्शन होगा वो टेक्स कलेक्शन हम किसी स्टेट को देंगे ही नहीं हम क्या करेंगे खुदी रख लेंगे सेंट्रल गवर्मेंट ने इसका निफ्टारा किया यानि जिस चीज पर आपकी लड़ाई है दो राज्ये लड़ रहे हो त इसको नाम दिया गया आई जी एस्टी इंटी ग्रेटिड गुड्स और सर्विस टेक्स दोनों स्टेट गवर्मेंट जो थे वह बोले हमारा लड़ने का क्या फाइदा जो बैनिफिट था वह कौन ले गया सेंटर लेकिन सेंटर ने बोला रुको आप ऐसा मत समझो कि यह प मंथली नाव हम यह चेक करेंगे कि अगर आपके पास अभी 4500 करोड़ रुपे है तो कहीं न कहीं वह राज्य किसमें रह गया जीएस्ट आने के पास घाटे में तो हमारे पास जो एक्स्ट्रा अमाउंट आई जीएस्टी में होगा हम आपको 500 करोड़ रुपे यहां से नि इंकम तो उतनी जितनी पहली बन रही थी उतनी आएगी ही आएगी तो गौर्मेंट ने शियोटी दिया कि इस पैसे को हम आपको यहां पे देंगे तो इसमें सारे के राज्य जितने भी थे वो मान गए तो इसी तरीके से हमारा जीएस्टी के अंदर जो रिकमेंडेशन किय इसी अगया तो पहला बोला गया सर सीटी होगा मतलब सर सीटी सेंटर को जो पैसा जाएगा जो क्या क्या बोलेंग़ सर जो Union Territory को जाएगा तो उसका नाम पढ़ गया UT और GST तो है सर Union Territory के अंदर कितना होगा सर बराबर बराबर और जो IGST है तो IGST कम लगता है जब एक राज्य की सीमा को दूसरी राज्य की सीमा को क्रॉस कर दे एक स्टेट को दूसरा स्टेट क्रॉस कर रहा हूँ तभी लड़ाई होना था जब उसी स्टेट के अंदर काम चल रहा होता तो कोई लड़ाई वाली बात ही नहीं थी तो बोला गया भीया IGST जो है वो किसी के अंदर नहीं बटने वाला ये सिंपल रहेगा और एक परसंटेज रहेगा जो किसके पास जाना है सेंटर गवर्मेंट के पास तो ये वाला कब होगा अगर इन सभी की मैं बात करूँ अगर मैं इन सभी की बात करूँ यहां से लेके यहां तक की पॉइंट्स की बात करूँ यानि यहां से यहां तो ये सब एक राज्ये के अंदर ही जब हो रहा हो तब और एक राज्ये के अंदर यानि विदिन स्टेट होता है तो उसे बोलते हैं इंट्रा स्टेट इंट्रा स्टेट यानि इंट्रा स्टेट बनाया जाए, खरीदा जाए, बेचा जाए तब लगेगा आपका दो परकार का text इंटराइस्टेट के अंदर लेकिन जैसे ही एक राज्य से दूसरे राज्य में चले जाओगे जिसको बोलते हैं इंटरस्टेट इंटरस्टेट तो वहाँ पर क्या लगेगा सर वहाँ पर हमारा लगेगा इंटरस्टेट मतलब एक राज्य से दूसरास्टेट मैं बोल सकता हूँ out of state out of state एक राज्य से दूसरे राज्य में तब वहाँ पर क्या लगेगा अगर मैं कहुँ के मैं दिल्ली के अंदर माल बना रहा हूं और दिल्ली में ही बेच रहा हूं और 200 रुपे का tax आया तो 100 रुपे किसके पास चला जाएगा center के पास और 100 रुपे चले जाएगा state के पास अगर मैं कहूँ UP में ही बना के मैं UP के पास बेच रहा हूँ UP के अंदर ही बेच रहा हूँ तो 2 जगा चला जाएगा state के पास और center अगर मैं कहूं कि UP से बना के मैं दिल्ली में बेच रहा हूं तो स्टेत को हमने क्रॉस कर दिया अगर 200 रुपए का टेक्स पंदता है तो 200 रुपए सारा का सारा किस के पास चला जाएगा center के पास इसको बाटने की कोई अवसकता नहीं है तो बाकी ये सारा mechanism कुछ-कुछ लेके आया गया जब ये सारी बाते समझ में आई तो जो government है इन्होंने क्या करा ये bill मार्च में पास हो गया recommendation दिया गया committee ने बोला कि bill जो है आपका 4 Central GST आपका लगेगा जहां पे चार पार्ट में बाट दिया गया एक दो तीन चार जो कि आपके ये चारों पार्ट थे इस पार्ट में तोड़ दिया गया यह सिर्फ पैसे का बटवारा करने के लिए था अप्रेल 2017 के अंदर एप्रेल 2017 मार्च खतम हुआ दा अवब सभाने भी बोला हमें समझ में आगया है तो दोनों ने सहमती बनाई और यह चला गया लाजव और राष्ट-पती ओपर क्या कर दिए और ये बन गया एक्ट तो बिल जब एक गवर्मेंट बोलते है कि हम यह कानून लाएंगे दूसरा बोलता है नहीं तो जब तक राष्टपती का सिगनेचर नहीं होता तब तक उसको हम Bill नाम देते हैं और जैसे ही राष्टपती सिगनेचर कर देती है तो उसके बात क्या बन जाता है वह चलने चलना ही पड़ेगा इसके लिए इसके बाद आपके पास कोई दूसरा रास्ता है नहीं अंटिल अन्नेस यह एक्ट खतम ना कर दिया जाए तो यह गौर्मेंट के पास पावर होती है इसके बाद जैसे जैसे टाइम बीचता गया एप्रेल आया क्योंकि अब सब चीज होई गया तो गौर्मेंट ने बोला कि लिए बहुत अच्छा समय है हम फटा-फट से काम करते हैं एप्रेल आया एप्रेल के बाद मई जून और एक जुलाई एक जुलाई एक जुलाई को पीम मोदी ने पीम मोदी जी ने सहमती बनाया और एक मीटिंग बुलाया रात में करीब था पूरा एक और्गनाईज करके फेस्टिबल के तरीके से बनाया कि आज से हमारा GST क्या करते हैं अपलाई कर देते हैं आज से GST अपलाई कर देते हैं तो जब GST बना पूरा वेबसाइट क्योंकि GST बनाने से नही किया जाए पना सब कुछ मना तो बोला गया कि आज चीस टीआ करते हैं तो पूरे लिए अपलाई करते हैं तो पूरे हिंदुस्तान के अंदर लेगा आपका भलाई है ऐसा रहेगा यह रहेगा वो रहेगा लेकिन उनका दिमाग काम नहीं कर रहा था उन्होंने बोला हम तो नहीं लगाएंगे उन्हीं बिटविंदा क्या हुआ कि जमू एन कश्मीर में क्या गया सर बहुत भ्यानक एक तरीके से बीच में बाढ़ भी आया था वहाँ पर सेंट्रनल गॉर्मनने बोला कि आपको जी स्ट पर कंसर नहीं दे रहें आपका टेक्स पर नहीं दे रहें हमारे साथ नहीं दे तो कोई चीज अगर दिकत भी आती हैं तो हम आपका सपोर्ट नहीं करेंगे जो पैसा इनको राज़ी एक्स्ट्रा दिया जाता है आपने देखा होगा कहीं पर अभी बाढ़ आ जाए। आपने देखा होगा के सेंटर गवर्मेंट ने 5,000 कुरूर रुपे का या 1,000 कुरूर रुपे का महाँ पे क्या चंदा दिया हो। तो वो चंदा बेसिकली कहां से ह होता है जो टेक्स का पैसा होता है तो अपना पैसा उस राज्य को देते हैं एक्स्ट्रा के भाई तुम्हारे उपर आपदा आगई तो इसके उपर आप खर्च करिए तो जमुएंड कश्मीर ने जब एगरी नहीं किया तो क्या लगता था कि आपको परदान मंतरी उनके उप पूरे इंडिया के उपर GST apply हो गया पूरे इंडिया के उपर GST तो ये था हमारे थोड़ासा एक GST का background के GST कैसे कैसे बनाया गया कितनी इसमें tension हुई कितने अब जाके और जब GST आय। तो बड़ी सारी दिक्कते थी बहुत दिक्कते इनका website नहीं चल रहा कोई कैसे लगाएगा नहीं लगाएगा क्योंकि नए नए चीज़ें आए हैं तो लोग अकाउंटेंट भी परिशान हर जगा परिशान के कैसे करना है नहीं करना है अब इस GST को लाने के क्या-क्या फाइदे हुए हम एक बार उस फाइदे को भी देखेंगे GST को लाने के फाइदा क्या था सर हमारा सारा GST तो आ गया हमने ये भी समझ लिया सर Union Territory है या फिर हमारा यानि GST को देखा जाए तो कितने कैटेगरी में बाट दिया गया चार CGST, SGST, UTGST और IGST, IGST का पैसा किसके पास जाता है, एक बार मैं इसको थोड़ा सा explain कर दूँ, देखो पैसा कौन सा कौन सा बटने वाला है अगर मैं बोलू GST को, तो सर GST को चार भागों में बाट दिया गया GST को चार भागों में बाटा गया और इन चारो पैसों का हिसाब किताब कुछ पैसे तो ऐसे, कुछ GST तो ऐसा रहा, जैसे गवर्मेंट बोलती है सर, One Nation, One Tax वहाँ जब आया था तब गवर्मेंट ने यही बोला था और हलाकि GST के अंदर मतलब आप यह समझे कि जैसे मैंने बताया AIMS कोई भी बिमारी है तो AIMS में जाके वहाँ इलाज हो सकता है लेकिन ऐसा नहीं है कि सभी बिमारी के लिए एक ही दबाई मिलेगी आपको सेम कोई भी टेक्स है आपका तो वह GST के अंदर ही आपको जाना पड़ेगा, वहीं समाधान मिलेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि हर किसी पे दस परसेंट पिक्स है तो दस परसेंट ही लगेगा इसके रेट से लग अलग है 0% रेट से 1% रेट है 5% रेट से आपका 12% रेट है 18% रेट है 28% रेट है लेकिन गवर्मेंट ने इसमें 28% से जादा GST नहीं रखा इसका रखने का एक और भी परपस था कि बाहर के लोग जब आएंगे इंडिया में बिजनस करने के लिए FDI आएगा तो उस situation में उनको क्या मिलेगा फाइदा वो सोचेंगा इंडिया के अंदर tax जो complexity है वो नहीं है बहुत सी सरल है तो हम यहाँ पर बिजनस कर सकते हैं तो 28% हमारा रखा गया इसके अंदर क्या GST maximum rate कितना रखा गया सर maximum rate रखा गया 28% लेकिन government ने चलाकी करी क्या चलाकी करी कि भाया कुछ ऐसे product थे जहां पर उनको huge loss हो रहा था बहुत ज़्यादा loss हो रहा था जिसके ऊपर tax 200% के तक भी वो लगा रहे थे पहले 100% से उपर का भी tax पहले लगाया जा रहा था government ने कहा हमने maximum rate जहां 28 कर दिया तो जिसके ऊपर 200 रुपए का समान है मान लेते हैं 100 रुपए का समान अगर हम 300 रुपए में बेच रहे हैं तो अब तो हमें 128 रुपए से ज़्यादा का tax ही नहीं आएका जिसमें से था दो चीजे एक था petrol और दूसरा था wine यानि जो भी आपका wine था इसके उपर बहुत ज़्यादा tax लगाया जाता है और petrol के उपर भी बहुत ज़्यादा tax लगाया जाता है आप calculate जब करोगे ना कई बार पेट्रोल पे आप पाओगे के कम से कम हमारा अगर सारे टेक्स हटा देना पेट्रोल तो भारत के अंदर अभी इतनी महंगाई होने के बाद भी साइद 25-30 रुपए लिटर पेट्रोल आपको मिलेगा इससे ज़्यादा महंगा नहीं होगा लेकिन स प्लस हो गया इसे वाइन की बात करूं में तो वाइन आप देख लो जैसे गोवा के अंदर क्या करा हुआ है उन्होंने टेक्स फ्री करा हुआ है तो जो वाइन जो यहां एक बॉटल यहां पे 500 रुपए की है सायथ वहां पे सो डीड़ सो रुपए की मिल जाती होगी पेट्रोल को और वाइन को इस कटेग्री में रखेंगे यह नहीं हमने बोला पेट्रोल जी एस्टी विल बी एपली केबल ऑन गुड्स और प्रोडक्त को रख दिया गया बोला गया पेट्रोल पे जैसे पहले कहानी चल रही थी वैट अभी भी वैट जिंदा रहेगा और प्रेट्रोल और वाइन के उपर अभी भी जी एस्टी नहीं लगता है उसके उपर वही पुराना टेक्स लग रहा है जो की है वैट सर्विस ट्रेक्स ज्रोच जो पुराना रीजन उनके पीछे गवर्मेंट का यह दिया गया तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि भीया पेट्रोल को भी लेके आप जीस्टी के अंदर तो पेट्रोल को लाया नहीं जा सकता क्योंकि में इंकम का सोर्स वही है हाँ पेट्रोल मैं यह जानता हूं कि आने वाले दस से बारश सालों के अंदर पेट्रोल को जीस्ट के अंदर लेके आएंगे जब एवी का बहुत ज्यादा ट्रेंट हो जाएगा जब वाइड करंएमिट रखा जाया जिसमें से एक वाइं है तो उस केस के अंदर उसे क्या कर दिया जाता है कि थोड़ा ٹक्स बढ़ाit के महंगा दिया जाता है आप लॉक्डाउन में भी देखोगे तो गवर्मेंट का इतना बड़ा इंकम का सूर्स था कि लॉक्डाउन में स्कूल से पहले शराब की दुकाने खोले गई थी में रीजन यहीं था कि वहां से ज्यादा टेक्स आगा लॉक्डाउन के अंदर देख देखेंगे ना तो आप हटा दीजिए कितनी गैधरिंग होती है नहीं होती है वो सब चीज़े हटा दीजिए आप आप देखेंगे जिसके अंदर गवर्मेंट का टेक्स का लॉस हो रहा था सबसे पहले उसको उपन करते गए आप इस समयसिया से समझेए आप बोलेंगे सर सबसे पहले वाइन क्योंकि सबसे ज्यादा मोनिटरी कहां उसका लॉस हो रहा था वाइन को पहले वाइन को उपन किया वहां भीड़ नहीं हुई बिलकुल भीड़ वहां भी उसके बाद स्कूल कॉलेजिस से उनका कोई रेवन्यू का सूर्स ही नहीं रहता बलकि उनको दे इंट्रा स्टेट मतलब विदिन स्टेट अभी इनके अकाउंटिंग आस्पेक्ट भी देखेंगे हम कि सर अकाउंटिंग आस्पेक्ट है क्या और उसके इसाब से फिर हम इसको सोचेंगे इंट्रा स्टेट मतलब सर विदिन स्टेट अब स्टेट भी देखो तो दो तरीकी एक तो वह बिल्कुल अकेला union territory हो जाता है और एक normal जो हमारा UP राजस्थान बंगाल बिहार यह सब है यह भी हमारा स्टेट है तो कुछ जगह पर जब इंट्रा स्टेट बोलते हैं विदिन ज सब्सक्राशिट तो कुछ जगह पर क्या सी जी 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 जो है वहर जगह जिन्दा है सी जी एसटी यह तो संटर गर्वंगा झालरक हम तो पूरा चाह रहे थे लेने के लिए लेकिन फिर बाद में सहमती बनाएंगी CAGST तो हो गई हर जग है इसके अंदर प्लस हो सकता है SGST SGST भी प्लस किया जा सकता है यानि अगर किसी राज्य में हम है तो सर क्या लगेगा CGST और SGST लेकिन अगर राज्य नहीं है वो Union Territory है तो CGST तो रहेगा ही रहेगा और उसमें प्लस क्या हो जाएगा सर UT GST उसमें प्लस क्या हो जाएगा UT GST यानि बड़ी सीधी सी बात है अगर आप स्टेट के अंदर अंदर काम करते हैं या Union Territory के अंदर काम करते हैं तो सर क्टेक्स का दो बटवारा होगा एक कहां होगा सर सेंटर के पास और एक कहां होगा स्टेट के पास कितना होगा जो भी रेट है अगर 10% का रेट है तो 5-5% बात लेंगे और अगर 15% का रेट है तो साड़े साथ वैसे जो रेट 18-12% आप कई बार देखिएगा बिल्कु देखिएगा और वहाँ पर लिखा होगा जीएस्टी तो वहाँ पर देखिएगा दोनों रेट को आधा-धा कर रहा होगा उन्होंने ठीक है एस जीएस्टी और तो वह रेट आधा-धा चला जाता है उनके उपर पास इसके बाद देखा जाए अगर आप करते हो इंटर स्टेट इंटर स्टेट इंटर स्टेट की अगर मैं बात करूँ तो सर इंटर स्टेट क्या होता है इंटर स्टेट होता है हमारा आउट ओफ स्टेट बड़ा सीधी लेंग्विज में बोलें आउट ओफ स्टेट यानि सिंपल सी बात है सर यूपी और डेली मैंने एक एक्जामपल ले लिया ताकि आपको याद रहे सर अगर हम बात करें इंटर स्टेट की तो इंटर स्टेट के केस में क्या होने वाला है यहाँ पे सिर्फ अकेला एक ही राज करेगा और कुछ भी नहीं रहने वाला है अगर मैं अकाउंटिंग प्रोस्पेक्टिव से बोलू के मैंने एक समान दिल्ली में खरीदा और दिल्ली में ही बेच दिया तो वहाँ पे CGST और SGST लगेगा अगर मैं बोलू एक समान मैंने दिल्ली से खरीद के पंजाब में बेचा तो वहाँ पे क्या लग जाएगा IGST इस वाले केस में हमारा रेट डिवाइड नहीं होने वाला इस वाले में हमारा रेट डिवाइड नहीं हो रहा बच्चे सर फंडमेंटल नहीं कराऊंगा मैं पहले अभी GST का देख लू चलिए आगे टू भी कंटीनिव चलते हैं अकाउंटिंग आस्पेक्ट देख ले क्योंकि यह ज़्यादा जरूरी है इससे हमारा थोड़ा कंसेप्ट क्या हो जाएगा बिल्डप हो जाएगा अभी तक हमें यह समझ में आगे इसका नामकरन समझ में आगया कि क्यों है ऐसा नाम और इसके मतलब समझ में आगये कि भाईया इसका क्या-क्या मतलब था क्या परपस था क्या ओरीजन था वैसे तो बैक्राउंट बहुत बड़ा है लेकिन मैंने थोड़ा सा शॉट में बताने की कुश्स करिए इसको सबसे पहले समान जो बनता था न वो बनता था फैक्टरी में सब फैक्टरी के अंदर एक गुड्स बनाया गया और इस सौर रुपे का मैं पुरानी बात कर रहा हूं और इस सौर रुपे पर सरकार ने बोला एर्जियूम के हम जो टेक्स लेंगे जो कि हमारा पहले सेल्स टेक्स हुआ करता था हम टेक्स लेंगे या एक्साइज ड्यूटी हुआ करता था वो टेक्स लेंगे 10 रुपे that is आपका हो गया 110 सथ सौर रुपेका इसने समान खरीदा बेचने के लिए तयार हुआ दॉ आपकार समान उगा 110 इक सौ डश त ये समान किसको बेचेगा ये समान बट वविस सी बात है कि यह बेचेगा किसी नèsकिसी दुकानदार को ट्री से सीधा जाएगा किसके पास सर एक दुकानदार के पास जाएगा जिसे रिटेलर कह देते हैं दुकानदार ज्यादा लंबी चेन ना करके एक दुकानदार कह देते हैं सर जब दुकानदार के पास गया तो दुकानदार ने इससे जब समान खरीदा तो बट ओविस है कि इसको जो गुड्स मिला वो गुड्स मिला सर कितने का सर 110 रुपए का तो यह 110 का तो नहीं बेचेगा इसमें पहले अपना प्रॉफिट मार्जन रखेगा मान लेते हैं इसने सोचा कि हम अपना प्रॉफिट तो जोड़े पहले इसने इसके अंदर प्रॉफिट एड़ॉन किया सर प्रॉफिट एड़ॉन किया 40 रुपए कितने का बन गया सर 150 का और 150 के बाद बोला अब टेक्स लगा देते हैं गौर्मेंट को टेक्स देना चलो दे इसने टेक्स 10% ही चल रहा है तो 15 रुपए का टेक्स लगा के कितना बन गया 165 रुपए 165 रुपए का जब इसका टेक्स बना तो इसने क्या करा जो भी इसके पास कस्टमर आएगा फाइनली इस कस्टमर को जब भी ये प्रोड़क्ट बेचेगा एक्स वाई-जेट जो भ 65 रुपए का तो आप एक चीज़ सोचे समान कितने का था सर समान सौ का था सौ रुपए के उपर चालिस का प्रॉफिट मालो चालिस का क्या मालो प्रॉफिट मालो तो चालिस का प्रॉफिट एक सो चालिस तो कम से कम इसको देखा जाए तो टेक्स इसे ना ज्यादा देना पढ़ रहे हैं टेक्स जादा इसलिए देना पढ़ रहा है अभी फटा-फट से देखेंगे यह पहले पुरानी कहानी थी अब नई कहानी में गवर्मेंट ने क्या करा हाला कि गवर्मेंट का भी बहुत नुक्सान हुआ है इसमें लेकिन कई बार ना गवर्मेंट अपना गोडस कितने का था सर गोडस सो और उपए इसके उपर टेक्स कितना लगा अब जी एسटी की बात करते हैं 10 और लगा fee टोटल समान कितने लिए एक सो दस खार-फैक्टरी के बास समान कहां उटके जाता है वारे को घाज आए व्लिए व्लिए संधी के बाद दुकानदार ने क्या करा इसको समान कितने का मिला 110 रुपय का अब दुकानदार ने बोला कि मैं इसके उपर टेक्स मैं 40 रुपय का प्रॉफिट एड़ करूंगा तो कितने का हो गया 150 रुपए लेकिन यहाँ पर एक concept डेवलेप किया पहले भी concept था लेकिन यहाँ पर क्या concept डेवलेप किया कि यह 10 रुपए जो यह वाला 10 रुपए है यह factory के owner का जो भी factory था उसकी जिम्मेदारी थी किसको जमा करवा देना government को तो यह 10 रुपए इसने उठा के क्या करा सर यह वाला जो 10 रुपए था इसने उठा के किसको जमा करवा दिया government को यहाँ भी इसने जमा करवाया अब यहाँ पर 10 रुपए जो इसने payment किया था अब इसकी जिम्मेदारी बनती थी कि यह tax वसूले कितना tax वसूलेगा वो हम देखते हैं तो इसका जो समान है यह जो 10 रुपए लगा है actual इसके समान की bifurcation जो बिल की करें तो 100 और प्लस में 10 है government ने का भाया तू 100 पर ही profit जोड़ेगा और उस पर tax लगाएगा यानि तू 100 के उपर अपना 40 रुपए profit margin जोड़ ले तेरा बनता 150 रुपए अब इसके उपर तू tax लगा 140 अब इसके उपर tax लगा यानि कितना बनेगे हैं हमारे 140 पर tax लगाएगे हम तो government ने का इसके उपर tax लगा that is 14 रुपीस और ये 14 रुपीस मुझे पूरा मत जमा करवा तूने पहले ही जो तेरे नाम तूने जो पहले पुराने दुकानदार था ना जिससे समान खरीदा था उसको तूने 10 रुपए दिया मेरे पास तेरे नाम के ही 10 रुपए आएए है तो अब तेरे पास कितना तूने कस्टमर से वसूल लिया सर अगर कस्टमर से देखा जाए तो अब जो ये समान बिकेगा वो किस के पास बिकेगा सर ये कस्टमर के पास जाएगा कस्टमर से मैं तुझे कितना वसूल ले की बात कर रहा हूँ कस्टुमर चिORII कि वसूल से लेंगा सर 154 तू कस्टुमर by Fiction ये वना 143 थे और 14 रुपए तूने कस्टुमर से लिए तो 154 रुपर को ले तो तेरे पास कस्टुमर की कितने पैसे आगए 14 रुपए आगए यानि इसके पास customer के जमा हो गए 14 रुपे tax और तूने पहले कितना paid कर दिया 10 रुपे तो मतलब सर तू 4 रुपे और दे दे सरकार को total 14 रुपे से मतलब था tax क्योंकि पूरे समान पर कितने रुपे का tax लगा था end तक जाते जाते 14 तो सरकार को 14 रुपे चाहिए था अब chain से टुकड़ों में मिल जाए कहीं से 5 मिला कहीं से 7 मिला कहीं से 8 मिला total overall कितना चाहिए सरकार को 14 रुपे चाहिए तो ऐसे situation में देखा तो देखो यहां पर government को 10 मिल गया और इससे कितना मिल गया government को चार तो government के पास 14 चला गया और product की कीमत भी कितनी हो गई 154 रुपए 154 रुपए तो यानि पहले जो product की कीमत कितनी थी तो कहीं न कहीं product क्या हो गया तस्ता हो गया लोगों ने इसका बहुत नाजाईच फाइदा उठाए जीस्टी लग गया, जीस्टी लग गया, जीस्टी लग गया पहले भी लगा करता था वैट उन्होंने अपना profit margin बढ़ा दिया customer को फाइदा पहुचने ही नहीं दिया गया उन्होंने क्या करा, जहां पहले 40 रुपए का profit था, उन्होंने बोला पहले जीस्टी आने के बाद गवाए नहीं है मेरे हिसाब से तो, पहले देखो government के पास कितना tax जाता था government के पास पहले 10 रुपए गया और यहां से कितना चला गया इसने 10 रुपए मानलो अपना receive भी कर लिया तो 5 रुपए यहां से government के पास गया तो पहले government के पास कितना tax जाये करता था 15 रुपए और अब कितना जा रहा है government के पास 14 रुपए government का कहीं न कहीं loss तो है लेकिन उसका एक यहां पे जो था ना यहां पे क्या हुआ था कि सर आप 110 के उपर tax लगा रहे हो 110 का मतलब है सर जो यह 10 रुपए की value है यह तो tax है आप इस tax के उपर भी tax लगा रहे हो कहने का मतलब उनका था तो tax के उपर tax लग जाता था पहले जिस से समान क्या हो जाता था क्योंकि tax का mechanism कहता है कि आप tax के उपर tax नहीं लगाएंगे अगर पूछा जाए कि भई यह जीएस्टी के फाइदे क्या है तो सबसे पहली बात बोलूगा simple है ठीक है ना लोगों की सुनी बातों में नहीं जाना आपने आप भी देखोगे कि सारे tax कट गए फाइदे क्या है जीएस्टी के जीएस्टी बड़ा simple है दूसरा जीएस्टी के और फाइदे क्या है कि यहां पर tax चोरी होने के संभावना खतम हो गई पहले यहां पर क्या होता था टेक्स चोरी वैसे टेक्स चोरी अगर मैं बताओ तो इंडिया के अंदर अगर बोले इंडिया के कहीं भी हर जगह पर अपने अपने कुछ न कुछ ड्रो बैक है तो चोरी तो अब भी जैसे भी करना है कर लेते हैं लेकिन पहले की comparatively बहुत कम चोरी होने लगा बहुत कम क्योंकि चोरी और टेक्स के अंदर चोरी होने का में ने समझा कि और लोगो से बलने के लिए को को यह चमारे कए बदो हमीख सरकारी नोकरी के अधिकारी को तो एक साथ 40 लाग रुपए जिसके 40,000 रुपए की तनख्वाय है 40 लाग रुपए एक बार दिखेगा तो वह गवर्मेंट को रिपोर्ट बना करें देखा रहे यह तो उस तरीके से क्या हुआ कि उसके भी पैसे बच गए और उसके तो यहां पर क्या हो गया एक तरह के आप का रिस्वत खोरी ज्यादा था गवर्मेंट ने कहा दिया फेसलेस मतलब कोई जाएगा यह नहीं मिलने अब जहां मिलने नहीं जाओगे अगर आपकी फीस ऑफलाइन जमा करी जाती है तो आप मान लेते हैं कि कोई भी सर्विस लेते हो अगर ऐसा हो ना जैसे कि फोन रिच फोन रिचार्ज का अगर सर्विस ऑफलाइन था तो आप दुकांदार से बोल भी देते थे कि भाईया थोड़े से कम पैसे लेलो बाद में लेंगे दुकांदार अगर सामने फेस टू फेस उसी का ओनर हो लेकिन अगर वही चीज ऑनलाइन कर दी जाती तो आपके पास कोई में नहीं चारा ही नहीं किससे बूल्टए के जाके request करने के लिए कोई है इन जो आपको portal में दिख रहा है वही करना नहीं करोगे तो वह penalty क्या होता जाता है बढ़ता जाएगा अब आपको डर भी रहे गा यार penalty बढ़ रहा है किस से बूले अवाज किसके पास उठा एं त तो वहाँ पर अभी भी fraud थोड़ा बहुत चल जाता है तो सबसे पहले क्या था हमारा benefit सर benefit यह है कि tax का cash cadding effect जो बोलते हैं na tax के उपर tax लग जाता है इसको बोलते है cash cadding effect तो GST आने के बाद हमारा cash cadding effect जो था वो हट गया GST का जो हमारा tax evasion होता था tax की चोरी हो जाए करते थी वो बच गया GST आने के बाद क्या हो गया simplicity हो गया GST आने के बाद लोगों को रोजगार जादा मिलने लग गया GST आने के बाद FDI यानि foreign investment जादा आने लग गया GST आने के बाद हम एक point add कर सकते हैं सरकार के पास collection जादा होने लगे compare to before क्योंकि पहले सरकार को tax 15 दिख रहा है लेकिन वो क्या करते थे face to face मिलके settlement कर लेते थे पाँच रुपे में जाके तो government के पास तो कितना गया पाँच ही गया ना और बाकी तो जाही नहीं पाया लेकिन यहाँ पर settlement करने का कोई option नहीं है 10 है तो भीया 10 ही जा रहा है यहाँ तो यह कहानी आई total GST का अब जो इसने किया ना 14 रुपे में से 10 रुपे को जो minus कर लिया ना इसने इसका tax कितना customer से वसूला था इसने 14 रुपे उसमें से कितने minus कर दिया इसने 10 रुपे माइनस कर दिया इस concept को बोला जाता है input credit इस concept को बोला जाता है input credit input credit ठीक है तो आगे हम चलते हैं सर GST यानि सर GST की बात करें तो हम CGST और GST की बात करें तो अब किस पे लगेगा सर यह समान को खरीदने पे भी लगता है और समान को बेचने पे भी जैसे कि मैं retailer की बात करूँ तो जब मैंने समान खरीदा था अगर आप देखते हो मैं retailer हूँ तो मैंने समान खरीदा था तब भी मैंने text दिया था और जब मैंने समान बेचा मैंने तब भी टेक्स दिया यानि समान को खरीदते टाइम पे भी टेक्स देना पड़ रहा है समान को बेचते टाइम पे यानि जब समान हमारे पास आ रहा है तो इसको बोलते हैं input gst क्या बोलेंगे इसको input और जब समान को बेचते टाइम पे टेक cgst और एक होगा input output cgst यानि सर समान को जब खरीदेंगे कब लगेगा input कब लगेगा output यह समझेगा जब कभी आप purchase करेंगे जब कभी भी आप payment करेंगे maximum time पे payment का मतलब नहीं है आप payment का मतलब है आप rent payment करेंगे तब भी आपको gst input रहेगा मैंने input लिखाना हाँ input तो जब कभी भी आप कोई चीज़ परचेस करते हैं या कुछ payment करते हैं जहाँ gst लगता है तो वहाँ पे कौन सा रहेगा हमेशा input सर आउटपुट कभ लगने वाला है जब आप क्या करेंगे सर सेल्स करेंगे और नमबर दो जब आप क्या करेंगे रिसीव करेंगे जैसे मैंने सपोस करो मैंने कहा कि एक प्रोड़क्ट है जिसके उपर gst लगता है इंटरस्ट के उपर अब मैंने इंटरस्ट का gst दिया है इंटरस्ट मैंने पेड किया है तो gst लगा होगा तो ये input वाला gst लगा होगा output वाला लगा होगा मैंने कहा मैंने इंटरस्ट को क्या किया है paid किया है तो input वाला लगा होगा या output वाला तो आपने payment किया तो कौन से वाला लगा होगा input आपको एक ब्याज मिला वहाँ पे भी GST involved था तो आप कौन से वाला होगा output वाला तो आपको यह याद रखना है कि input कब लगेगा और output कब लगेगा same अगर हम बात करें तो same कहानी हमारा आ जाता है सर same कहानी हमारा निकल के आ जाता है cGST पे तो है utGST पे भी आ जाता है same कहानी लेकिन सर utGST के अगर हम बात करें तो यहाँ पे cGST के जगा पे input input utGST आ जाएगा और यहाँ utGST आ जाएगा अगली बात करते हैं सर state का रह गया मेरे पास space नहीं था मैं state का लिख देता हूँ state में भी same रहने वाला है सर एक रहेगा आपका input और एक रहेगा output एक रहेगा input एक रहेगा output IGST के अंदर भी रहने वाला है इन्पुट एंड आउट्पुट यानि IGST भी इन्पुट रहेगा और आउट्पुट रहेगा सर कब इन्पुट लगेगा कब आउट्पुट लगने वाला है कहानी same है बिल्कुल कि इन्पुट तब लगेगा जब आप परचेस करोगे और आउट्पुट कब लगेगा सर जब आप क्या करोगे सर सेल या रेसीट बड़ी बेसिक सी बाते हैं यह सारा कुछ हमारा जी एस्टी के प्रॉसस है यानि सर हमारे जी एस्टी के अंदर इन्पुट भी होता है आउट्पिट भी होता है सर इन केस डेली एंड चंडीगर टू विल अपलाई देखो डेली और चंडीगर चंडीगर में तो आई जी एस्टी लगता है डेली को न एक स्टेट का मतलब ऐसा है डेली के साथ कि थोड़ा स्टेट और थोड़ा यूटी का दर्जा दिया गया है पहले डेली के अंदर ना मुख्यमंत्री नहीं हुआ करते हैं तो गूगल करके देखिएगा डेली फर्स्ट आपका चीफ मिनिस्टर तो आपको पता चल जाएगे के अच्छा पहला चीफ मिनिस्टर इस सन में आया था इसके पहले था ही नहीं पहले ये यूटी का पार्ट हुआ करता था लेकिन पब्लिक की अबादी बढ़ने के साथ और लिए यंदि सेंटर ने देखा होगा डेली को अब हम देखते हैं सर जैसे मैंने थोड़ी दिर पहले बताया कि मान लेते हैं आपने पर्चेज किया सर पर्चेज किया आपने हजार रुपे का समान इसके उपर आपने क्या दिया सर टेक्स दिया मान लेते हैं सौ रुपे का तो सर ये सौ रुपे अगर मैं कहूं कि दिल्ली में ही मैं खरीद रहा हूं और दिल्ली का ही dealer है दिल्ली से ही खरीद रहा हूं तो यहाँ टेक्स जरूर लगा होगा, अभ यहां पर टेक्स कौन सा लगा होगा बता सकते हो, यानि दो लगे होगे, एक लगा होगा, और एक लगा होगा, लेकिन input वाला लगेगा, output वाला, हमने क्या करा है तो कौन सा लगने वाला है सर इंपुट अब मैंने क्या करा है फिर डेली के अंदर ही बेच दिया सेल्स कर दिया मैंने 1200 रुपए का और इसके उपर टेक्स बना 120 रुपए और डेली में ही मैंने बेच दिया तो यहाँ पे भी दो तरीके का टेक्स लगा होगा CGSTB और SGSTB बट यहाँ पे input वाला नहीं होगा output वाला होगा अब हमने क्या करा सरकार को finally tax payment करने का ठाना और सरकार को जब payment करने के तो कितने रुपे पेड करना है government को 20 रुपे इसको हम बोलते हैं इस process को बोला जाता है setup इस process को बोला जाता है setup process और setup क्या करा input से आपने output कर दिया तो इसे बोला जाता है input setup और जो tax आप पहले advance में सरकार को दे देते हैं उसको बोल दे जाता है tax credit यानि आपके account में पहले से पैसा पड़ा हुआ है उसे क्या बोला जाता है यानि सर इस टेक्स के देखो एक नाम हो गया हमारा input भी वह तो पहले clear हो गया एक बोला जाता है tax credit जो हमारा पैसा सरकार के पास पड़ा हुआ है कुछ बच्चों के मन में डाउट भी हो सकता है सर माल लो हमने समान बना लिए आप बेचने का मन नहीं बन रहा तो जो पैसा हमने payment करा है सरकार को वापस ही मिलेगा तो कभी भी आपका पैसा वापस नहीं आता income tax में वापस मिल जाता है इसके अंदर वापस नहीं मिलता हो बोलता है कभी भी आप समान बेचिए कभी भी आप समान बेचिएगा ऐसा नहीं कि आपने अगर यहां पर कपड़ा खरीद है तो कपड़े बेचने पर ही इंपुट का मिलेगा आप क्लॉथ खरीद करके आप सबजी बेच दीजिए चाहे कोई भी ऐसा प्रोड़क्ट बेच दीजिए जिस पर GST लगता हो उसको यहां से माइनस करके आप अलाउड कर देंगे हम तो यहां पर एक है हमारा इंपुट और आउटपुट का कंसेप्ट जो कि मैंने यहां बताया तो यानि सर अगर इसे बोला जाए तो क्या बोला जाएगा यह हमारा टेक्स लाइबलिटी यानि यह पेमिंट हलाकि मैंने ग्रहांक से वसूला कितना है सर ग्रहांक से मैंने वसूला कितना है 120 रुपे यानि 20 रुपे टेक्स का नाम का लेकिन मैं 20 रुपे सरकार को नहीं दूँआ क्योंकि 10 मैं पहले सरी 100 रुपे मैंने ग्रहांक से कितने बसूले 120 रुपे लेकिन मैं 120 रुपे गवर्मेंट को नहीं देने वाला क्योंकि सौतों मैं पहले ही पेड कर चुका हूँ खरीदते टाइम पे तो मैं नेट में कितना दूँगा 20 रुपे का पेमेंट करने वाला हूँ तो जो हम खरीदते टाइम पे टेक्स दे रहे हैं और बेशते टाइम पे इन दोनों के टेक्स को जो हम इंपक्ट को अरज्यस्मेंट कर रहे हैं इसको बोलते हैं इंपूट सेट अप और इंपूट यह भी 220 चला गया उनके पास तो सरकार के पास total में जाना जाना कितना चाहिए जितना value एड़ हुआ है उतना पहले में 100 रुपय चला गया यहां पर आपने 20 रुपय का कितना profit एड़ किया तो 200 रुपय कितने जाएंगे कि 120 आये नहीं देखा हाँ 10 उससे 100 उससे आये थे और 20 इससे आये मेरे पास भी 120 आ गये और प्रडक्त के उपर भी 10 परसेंट लग गया जो कि कितना बन गया हमारा 120 तो गौर्मेंट का यह सारा प्रोसेस रहता है लेकिन इसके अंदर पता है क्या होता है गौर्मेंट ना कई पहले यहां तक देखें कोई दिक्कत है यानि इनपूट और आउटपूट अब मुद्दे की बात है यहां पर आप देखेंगे इस पॉइंट पर फिर से आ जाते हैं आप देखेंगे यहां ध्यान से तो जब कभी भी आप समान खरीदेंगे तो सरकार को टेक्स पेड करके आएंगे तो जब पेड करके आएंगे तो आप यह पैसा सरकार से आगे इनपूट में सेट अफ करेंगे यानि जब हमारे पास टेक्स का पैसा आएगा तो हम सरकार को देंगे नहीं पहले अपना काटेंगे फिर यह हमारे लिए एसेट होता है यह हमारे लिए क्या होता है और जो output वाला है सर जो output वाला है sales करके customer का पैसा हमारे पास आ गया अब ये पैसा हमारे सरकार के पास जमा करवाने हमारी responsibility है सारा नहीं कराना adjustment करके करवाना है तो ये हमारे लिए क्या होता है liability तो अगर मैं बोलूं accounting perspective से बोलूं कि बताओ भीया input text अगर आपका हो तो वो liability side में दिखाओगे या asset side में दिखाओगे तो input होगा तो asset side में और अगर output हो तो liability side में दिखाएंगे net amount करके क्या बनता है ऐगर यहाँ पर देखा जाए अभी वाले example में तो सर यहाँ पर क्या है सर ये net amount बनाए आपका net amount क्या है ये सर? net amount है आपका output और मैंने कहा tax liability है समझ मैं आइक क्यों कहा tax liability क्या करना होता है हमें जो कर दो destroys कि यहां तक कि कहानी में कोई दिख्कत है कि क्योंकि एक कॉंसेप्ट भी और रहता है कि अब वह सिर्फ पता चले मैं सीधा इंपुट और आउट्पुट पर अगर आ जाओं पता ही नहीं चलेगा फिर वह बस एक कॉंसेप्ट के लिए सारी बात है अगर आपको क्लियर है तो फिर आगे मैं एक बार शॉर्ट रिवीजन भी करा दूँ आपको